हेलो जी, राम राम। एक बार आपका फिर से स्वागत करता हूँ हमारे इस चैनल scout rabble पर। भाई हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि Chetak versus Ola S one pro generation two के बारे में पूरी तरह से कंपैरिजन, सेम उसी चीज़ को बढ़ा के बढ़ाते हुए हमने Bajaj Chetak versus Ather four fifty X generation two का कंपैरिजन भी कर रखा है। तो इनके जो फीचर्स है भाई इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, जैसे कि इनके digital odometer, digital speedometer, console, digital trip meter, anti theft alarm system, low battery indicator, clock, mobile connectivity, GPS navigation, parking assist, reverse mode, stop stop button, ये सारी चीज़ें आपको दोनों स्कूटर्स में सिमिलर मिलने वाली हैं। अब डिफरेंस क्या होगा इनमें, देखो एथर में आपको टच स्क्रीन मिलेगा जबकि चेतक में नहीं मिलेगा। सेंट्रल लॉकिंग सिस्टम आपको मिल जाता है एथर में और चेतक में नहीं मिलेगा। हज़ार लाइट आपको चेतक में मिलता है लेकिन 450x एथर में नहीं मिलने वाला। साथ ही यूएसबी पोर्ट आपको चेतक में मिलेगा बट इसमें आपको नहीं मिलेगा 450x में।
भाई अब अगर बात करें इसके पावर और परफॉर्मेंस के बारे में तो चेतक में आपको लिथियम आयन बैटरी पैक मिलता है 3.2 किलोवाट आवर बैटरी पैक के साथ, जिसमें आपको 4200 वाट का मैक्सिमम पावर और 4000 वाट का रेटेड पावर मिल जाता है। 22 एन एम का टॉर्क मिलेगा, 126 किलोमीटर की आपको राइडिंग रेंज मिल जाती है, यानी कि एक बार आप चार्ज करो तो 126 किलोमीटर आराम से जा सकते हो। 73 किलो की किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिलने वाली है। साथ ही इसमें आपको B L D C motor मिलेगा। इस स्कूटर को आप चार से साढ़े चार घंटे में आराम से फुल चार्ज कर सकते हो, बट इसमें फास्ट चार्जिंग की आपको सुविधा नहीं मिलने वाली। और अगर अभी इसके कंपैरिजन में बात करें Ather four fifty X generation two के बारे में, तो इसमें आपको लिथियम आयन बैटरी पैक मिलेगा two point two three kilowatt hour battery pack के साथ, और इसका जो मैक्सिमम पावर होगा वो 5400 वाट का होगा, और इसका जो रेटेड पावर है वो 3300 का रेटेड पावर है। साथ ही इसमें जो टॉर्क मिलेगा आपको 22 एन एम का टॉर्क मिल रहा, 111 किलोमीटर की राइडिंग रेंज मिल रही। बेशक है कि ये आपको चेतक से थोड़ा सा कम ही राइडिंग रेंज दे रहा, हाँ भाई, लेकिन इसमें जो इसकी टॉप स्पीड है वो 90 किलोमीटर पर आवर की है, जो कि चेतक के मुकाबले थोड़ी बेहतर है। साथ ही इसमें आपको बी एल डी सी की जगह पी एम एस मोटर मिलने वाला है, और इसे चार्ज करने में आपको पाँच से साढ़े पाँच घंटे लग सकते हैं। और इसमें एक ख़ास चीज़ ये है कि इसमें आपको फास्ट चार्जिंग की सुविधा भी मिल जाती है as comparison to Bajaj Chetak.
अगर बात करें इसके सस्पेंशन वगैरह के बारे में तो भाई देखो टेलीस्कोपिक फ्रंट फॉक्स मिलने वाला है आपको Bajaj Chetak में, जबकि जनरेशन 2 में आपको मिलेगा एथर के सिंगल साइड लीडिंग लिंक वाले, इसमें आपको फॉक्स मिल जाएंगे। साथ ही इसमें आपको 108 किलो का कर्व वेट होने वाला है और जनरेशन 2 का होगा 134 किलो का। 780 एम एम की सीट हाइट मिल जाती है आपको Bajaj Chetak में, यानी कि आप कंफर्टेबली इसे राइड कर सकते हो, कोई भी इसे चला सकता है अगर आप 5 फुट साढ़े पाँच फीट के भी हो तो भी। मतलब कहने का मतलब आपके हाइट से नहीं है, आपकी एज भी अगर कम है और हाइट अभी बढ़ेगी भी तो भी आप इन दोनों स्कूटर्स को आराम से चला सकते हो। भाई इन दोनों में अगर हार्डवेयर की बात करें, मतलब इसके आउटर चीज़ों के बारे में, तो इसमें सिमिलर क्या है, जैसे ट्यूबलेस टायर दोनों में मिलेंगे, नाइन्टी बाई नाइन्टी का और 12 इंच का टायर दोनों में मिलेगा, एलॉय व्हील दोनों में मिलेगा और मोनोशॉक सस्पेंशन रियर में दोनों में मिलेंगे। साथ ही दोनों स्कूटर्स में आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिल जाएगा।
भाई बहुत सारी चीज़ें इन दोनों में सिमिलर हैं, बस कुछ ही चीज़ का फ़र्क है, जैसे कि इसके बैटरी और इसके पावर और इनकी राइडिंग रेंज की। बाकी मैक्सिमम चीज़ें आपको सेम मिलने वाली हैं, बस जो है क्या कि मॉडल अलग है, इसका लुक प्रेजेंस थोड़ा सा अलग है दोनों का, बस। बाकी भाई ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। सबसे मेन डिफरेंस मुझे भाई यही लग रहा है। बाकी आपका क्या ओपिनियन नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। और हाँ, अगर कोई भाई इन दोनों में से कोई भी स्कूटर भाई रन कर रहे हो तो आपको आपके स्कूटर की कसम नीचे कमेंट बॉक्स में अपना रिव्यू हमें ज़रूर देना, फीडबैक ज़रूर देना कि आप जो अभी इन दोनों में से कोई भी स्कूटर चला रहे हो वो किस तरह से परफॉर्मेंस दे रहे हो, उसकी राइडिंग रेंज वगैरह हर एक चीज़ जो भी आपने इस वीडियो में देखा है। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राम राम।